फ्रेंड्स, दिवाली का त्यौहार है जो आने वाला है और दिवाली के त्यौहार पे सभी के घरों में खूब सारी मिठाइयाँ बनती हैं। तो आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए एक ऐसे स्वादिष्ट पेड़ों की रेसिपी जिसे हम बिना घी के बनाने वाले हैं। और ये वाले जो हम पेड़े बनाने वाले हैं, इनको बनाना बहुत आसान है, खाने में बहुत टेस्टी बनते हैं और घर पे ही रखी हुई आप तीन से चार चीज़ों से इसको बनाकर है जो तैयार कर लोगे। तो उम्मीद करती हूँ आपको आज की ये रेसिपी अच्छी लगेगी। इन पेड़ों को बनाने के लिए हमने सबसे पहले एक कप ले लिया गेहूं का आटा, जो नॉर्मली चपातियाँ बनाने के लिए आटा यूज़ करते हैं ना, वही वाला आटा है। और दो चम्मच हम इसमें डालेंगे रवा यानी सूजी के। रवा इन पेड़ों को है जो बहुत ही दानेदार टेक्सचर दे देगा। रवा डालने के बाद हम आटे को है जो गैस के लो फ्लेम पे ही भूनेंगे। आपने इस चीज़ का ध्यान रखना है, आ, पूरे प्रोसेस में आटे को भूनते टाइम हमने गैस का फ्लेम है जो लो ही रखना है। और आटे को हम जैसे जैसे रोस्ट करते जाएंगे ना, इसका कलर भी थोड़ा चेंज हो जाएगा और जैसे जैसे ये रोस्ट होता जाएगा इसमें से बहुत ही प्यारी सी खुशबू आने लग जाएगी। तो अभी हमने इसको है जो दस से बारह मिनट के करीब ऐसे ही गैस के लो फ्लेम पे लगातार चलाते हुए भून लेना है। और ये देखिए जैसे जैसे हम इसको रोस्ट करते जा रहे हैं ना, इसका कलर भी थोड़ा चेंज होता जा रहा है। और अभी देखिए मुझे इसको भूनते हुए जो दस मिनट के करीब होने वाले हैं और पहले से इसका कलर भी काफ़ी चेंज हो गया और बहुत ही प्यारी सी इसमें से खुशबू आने लग गई है। अब हम जब आटा इतना रोस्ट हो जाएगा ना, उसके बाद हम इसमें डालेंगे आधा कप दूध की मलाई। जैसे हम दूध को फ्रिज में उबाल कर रख देते हैं ना, उसके ऊपर जो मलाई आ जाती है वो हमने इसमें डालनी है। और ये वाली जो हम मलाई इसमें डालेंगे ना, इस टाइम भी आपने गैस का फ्लेम लो ही रखना है। इसके बाद भी आटे को रोस्ट करते टाइम है जो गैस का फ्लेम लो ही रहेगा। तो मलाई डालने से क्या होगा, एक तो इसमें हमें घी डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी और दूसरा ये हमारे पेड़ों के एक मावा वाला टेक्सचर भी दे देगा। तो मलाई ना दो चीज़ों का काम करेगी, घी का भी और मावा का भी। और इससे जो पेड़े बनकर आएंगे ना बहुत ही टेस्टी बनेंगे, आपको बिल्कुल ऐसे लगेगा जैसे आपने इन पेड़ों में जो मावा डाला है। और मलाई डालने के बाद हमने इसको तीन से चार मिनट के लिए ऐसे ही लगातार चलाते हुए और रोस्ट कर लेना है। अभी मैं आपको इसका टेक्सचर दिखाती हूँ। ये देखिए बिल्कुल ऐसे लग रहा है ना जैसे हमने इसमें मावा ऐड किया है। और अभी मुझे इसको भूनते हुए जो दो से तीन मिनट के करीब और हो चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे थोड़े से ड्राई फ्रूट्स। तो ये मैं इसमें दो चम्मच के करीब डाल रही हूँ बारीक कटे हुए काजू और बादाम। ड्राई फ्रूट्स आप जो भी चाहें इसमें डाल सकते हैं और चाहें तो उसको मिक्सर ग्राइंडर में पीसकर उसका पाउडर भी इसमें डाल सकते हैं। तो ड्राई फ्रूट्स डालने के बाद हम इसको दो से तीन मिनट के लिए और रोस्ट कर लेंगे। तो आटे को भूनने में ना लास्ट तक के जो टोटल बारह से पंद्रह मिनट के करीब है जो आराम से लग जाते हैं। तो अभी हमें इसको भूनते हुए ये देखिए दो से तीन मिनट और हो चुके हैं और आटा हमारा बिल्कुल अच्छी तरह से रोस्ट हो चुका है, बहुत ही प्यारी सी इसमें से खुशबू आ रही है। तो अभी हम गैस का फ्लेम है जो बंद कर देंगे और इसको एक दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे।
उसके बाद ना आपने इसको जब ये हल्का सा गर्म रह जाए तब इसमें चीनी ऐड करनी है। तो अभी ये देखिए हाथों से हम इसको छू सकते हैं, हल्का सा ये गर्म रह गया। अब हम इसमें आधी कटोरी डालेंगे देसी खांड। आ, अगर आपके पास देसी खांड नहीं है ना तो फिर आप इसमें जो नॉर्मल चीनी होती है उसको मिक्सर ग्राइंडर में पीस कर वो भी डाल सकते हैं। और मीठा इसमें है जो आ, दो से तीन चम्मच ज़्यादा भी कर सकते हैं। मीठा आपको जैसा भी पसंद हो ना, थोड़ा कम या ज़्यादा इसमें आप कर सकते हैं। और अभी हम इसको चीनी को भी ऐसे ये देखिए हाथों से मसलते हुए ना अच्छी तरह से मिला देंगे। अगर आपको बाई चांस लगे ना पेड़ों की बाइंडिंग नहीं आ रही तो आप फिर आप इसमें जो एक से दो चम्मच दूध डाल सकते हैं और या फिर आप इसमें जो एक से दो चम्मच देसी घी भी डाल सकते हैं, जैसा भी आपको ठीक लगे। तो अभी हमें इसमें कोई दूध वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं पड़ी है। देखिए बहुत ही ईजिली, वैसे तो आप इतनी मलाई डालोगे ना अगर प्रॉपर मेजरमेंट से तो बाइंडिंग बहुत ही अच्छी आ जाएगी। तो मैंने इस तरह से इसके पेड़े बनाए हैं। अब आप इसको चाहो तो चीनी में कोट कर सकते हो या फिर इस तरह से मैंने थोड़े से ना रोस्टेड तिल लिए हैं, भुने हुए तिल हैं, ये इसके ऊपर ऐसे लगा देंगे जिससे इनकी लुक भी बहुत प्यारी आएगी। हाँ, बिल्कुल एक फेस्टिव सीज़न वाली हमारी ये मिठाई है जो बनकर तैयार होगी। और इसके बाद इस तरह से हम इसको देसी खांड में थोड़ा सा कोट कर देंगे। इसी तरह से हम बाकी सारे पेड़े हैं जो वो भी बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये मैंने सारे पेड़े बना लिए हैं, तोड़कर आपको टेक्सचर दिखाती हूँ इसका। ये देखिए, देखकर ही पता चल रहा होगा बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट ये वाले पेड़े हैं जो बनकर तैयार होते हैं। और इनको आप फ्रिज में जो आठ से दस दिन के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। तो I hope आपको आज की ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। जल्दी हम लोग मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।